कोई बच्चा मुझसे पूछता है सर इस चैप्टर में और कितना रहता है, तो भैया जो दो सेक्शन है वो बड़े छोटे से सेक्शन है, वो एग्जाम में बहुत रेयर ही पूछे जाते हैं। जितना हमारा पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सब कुछ हो चुका है, कोई भी क्वेश्चन आप उठा के करोगे हो जाएगा। चलिए सर, कहता है mister Anish, sorry Asha, Mrs Asha है ये, ऑन अ हाउस इन दिल्ली में कंस्ट्रक्शन कंप्लीटेड सितंबर 2019 में घर बन के तैयार, और ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 2021 में the house let out residential purpose first April 2020 से लेके 31 जनवरी 2021 तक, और उसका किराया इसने वसूला बारह हजार रुपए महीने का per month, and self occupied residential purpose remaining part, बाकी का पार्ट सेल्फ ऑक्यूपाइड यानी partly let out partly self occupied on the basis of time. ऐसे सिचुएशन में कुछ भी नहीं बदलने वाला, नॉर्मल कैलकुलेशन जाने वाला है हमारा। Previous year other particular in respect of house given है। कहते हैं सर म्युनिसिपल वैल्यू हम आपको बता रहे हैं, फेयर रेंट भी बता रहे हैं और म्युनिसिपल टैक्स पेड भी बताया जा रहा है। उसने दो लाख रुपए का कर्जा लिया एचडीएफसी बैंक से एक अप्रैल सत्रह में, बारह परसेंट का ब्याज रेट था। Construction of the house no part house has been repay, बोला लोन नहीं पेमेंट किया, घर बन गया लेकिन लोन अभी भी चल रहा है। तो बड़ा सीधा सा सवाल है, देखिए दस नंबर का सवाल आया था एग्जाम में, और अगर आपको सारे प्रोविजन याद है तो, तो दस नंबर का सवाल में दस मिनट भी नहीं लगना। आपके सामने एग्जाम वाले क्वेश्चन है ये, सिंपल सी बात है, पर्टिकुलर अमाउंट, और ऊपर जैसे मैंने टेबल में बताया नहीं बताया, ऊपर लिखेंगे आ, take income from house property, income from IHP लिख रहा हूं मैं, ऑफ किसका, आशा का, फॉर असेसमेंट ईयर बाईस तेईस, बाईस तेईस है ना, हमें निकालना है बीस इक्कीस, तो इक्कीस बाईस होगा, बीस इक्कीस है तो सर इक्कीस बाईस होगा, इक्कीस, कोई दिक्कत सर? एमवी से स्टार्ट करते हैं। एमवी क्या इसको बांट दे हम? कहता है कि घर कुछ दिनों तक हमने रखा और कुछ दिनों किराए पे, क्या इसको बांट दे या नहीं बांटेंगे? क्योंकि कहता है कि सर एक चार से दो हज़ार उन्नीस से लेके आपका जनवरी तक, एक एक दो हज़ार बीस तक ये लेट आउट था, उसके बाद वाला रिमेनिंग रिमेनिंग जो बचे तीन महीने वो एसओ था। तो क्या इसे हमें इस रेशो में बांटने की जरूरत है क्या? जवाब नहीं। लॉ जो पढ़ा था तेईस नंबर सेक्शन नंबर तेईस, उसमें हमने सिचुएशन में देखा था कि सर कुछ भी नहीं बटेगा। हाँ एरिया होता तो बट जाता, एरिया वाला भी देख लेंगे। सर म्युनिसिपल वैल्यू चुपचाप हमें लिखना एक लाख, टेंशन ही नहीं लेना। मन करेगा कि भैया बांट लो, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है ना। एक लाख दस हजार, एस आर नहीं दे रखा sir, S R not applicable. इन दोनों में से हम क्या ले लेंगे, ई आर, ई आर दोनों में से हायर आएगा एक लाख दस हजार। ए ट्रिपल आर आ जाएगा सर। ए ट्रिपल आर की हम बात करें तो निकाल लेते हैं कैलकुलेशन। कितने रुपए किराए, बारह हजार, और कितने महीने तक चेक करते हैं हमने कब तक किराए पे दिया था सर, किराए पे दिया इकतीस जनवरी, इकतीस जनवरी है, नौ महीने नहीं दस महीने। कितने महीने, दस महीने, एक लाख बीस हजार। तो सर मकान मालिक खुद ही बोल रहा है हमारा ज्यादा है, तो कोई बात नहीं, जीएवी आ गया हमारा एक लाख बीस हजार। माइनस में म्युनिसिपल टैक्स, क्या पेमेंट किया है? जी हाँ पेमेंट किया है, कितने रुपए, छह हजार। तो ये आ गया हमारा एनएवी। देख रहे हैं कितनी जल्दी जल्दी क्वेश्चन हो रहा है, एक लाख चौदह हजार माइनस में ट्वेंटी फोर ए आपका तीस प्रतिशत और माइनस में ट्वेंटी फोर बी। कहानी यहीं आके रुकती है बच्चों की। कितने आ रहे हैं, चौंतीस दो सौ। सर अब कहानी रुकती कहां पे, इंटरेस्ट पे। चलिए लोन लेने की तारीख है, कहता है पंद्रह सितंबर उन्नीस में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया उन्नीस में, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। इसने जो लोन लिया है वो लोन लिया है, कब लिया है, कब लिया, एक अप्रैल सत्रह, एक चार दो हजार सत्रह। सर लोन तो ले लिया, अब बात करते हैं हमारा ईयर जो कंप्लीट होगा अकाउंटिंग ईयर वो होगा इकतीस तीन दो हजार बीस, बीस इक्कीस का है या बीस इक्कीस खत्म होगा सर इक्कीस में अकाउंटिंग ईयर, यानी इस साल को तो मैं सेपरेट ही ले लूं, इस साल को पहले कट मार लेते हैं। ये होगा हमारा स्टार्ट एक चार दो हजार बीस में, यानी ये करंट ईयर है। अब सर अब चेक करो घर कब बना, घर बना हमारा पंद्रह सितंबर उन्नीस में, सितंबर है, यानी सर एक चार अठारह से ये खत्म हुआ होगा, सितंबर है ना, एक चार अठारह नहीं, एक चार उन्नीस, एक चार उन्नीस और खत्म होगा ये इकतीस तीन कुछ इस साल के अंदर हमारा घर बन के तैयार हो गया, इस साल के अंदर हमारा घर बन के तैयार हो गया, यानी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड जो माना जाएगा इससे पहले वाला टाइम माना जाएगा। समझिए बात आपको, इसके बीच में क्या हुआ नहीं हुआ उसकी बात नहीं कर रहे हैं, इससे पहले वाला टाइम यानी ये वाला साल, यहाँ पे तो उसने घर बनाया डिडक्शन ले लिया होगा, तो इससे पहले वाला माना जाएगा। तो एक चार सत्रह से इकतीस तीन अठारह अभी भी पीसीपी है। उसके बाद एक चार अठारह से इकतीस तीन उन्नीस, यानी सर कितने महीने, दो साल, दैट इज चौबीस महीने। अब इसका इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे सर, दो लाख इंटू में बारह बटे में सौ इंटू चौबीस डिवाइडेड बाय बारह इंटू एक बटा पाँच, सब एक ही बार कर लो, कैलकुलेटर तो है ना, अलाउड है कैलकुलेटर एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। कितने आ गए, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, थाउजेंड नहीं आएगा, हंड्रेड आएगा शायद, नाइन्टी सिक्स। अब मुद्दे की बात आती है सर, इस साल का कोई ब्याज करना है क्या, घर तो कंप्लीट हो गया, अब चेक करना होगा घर कंप्लीट हुआ, लोन का पेमेंट हुआ या नहीं हुआ। अगर क्वेश्चन कुछ नहीं बोलता तो अजम्पशन लो के लोन का पेमेंट, अगर क्वेश्चन बोलता है नहीं हुआ तब तो नहीं है, और क्वेश्चन बोलता है पेड हो गया तो हो गया, जैसे पिछले वाले सवाल में तीन महीने बाद पेमेंट हो गया था। यहाँ पे सवाल ने बोला कि हमारा no part loan payment has been so far, तो सर यहाँ पे पूरा आउटस्टैंडिंग होगा, तो करंट ईयर का जो ब्याज बनेगा वो पूरा ही बनने वाला है सर दो लाख पे, सिंपल सी बात है बारह परसेंट दैट इज आपका चौबीस हजार, तो डिडक्शन के लिए एलिजिबल चौबीस और प्लस छियानवे सौ, तो चौबीस हजार प्लस नाइन्टी सिक्स हंड्रेड कितने हो गए, कितने, चौंतीस पैंतीस चौबीस और अच्छा सर ये भी माइनस ये भी माइनस, सवाल खत्म, answer done. Income from house property पैंतालीस नौ सौ टू हंड्रेड है ना, पॉजिटिव। चलिए ये सवाल भी कर लिया, किसी के दिक्कत परेशानी बताइए। सर इंटरेस्ट से पहले वाला बता दो, इंटरेस्ट से पहले वाला क्या बताना है, ये सारा तो सिंपल, आप बताइए कौन सा डाउट है। अगर नहीं बताया है कि लोन रीपेमेंट नहीं हुआ या नहीं तो हम मानेंगे लोन नहीं दिया और करंट ईयर का उसका ब्याज लेंगे। यानी सर ट्वेंटी फोर बी में दो इंटरेस्ट माइनस हो जाते हैं, एक प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड वाला और एक करंट ईयर वाला। क्लियर? एक और सवाल देखें सर, मैं लोअर देखता हूँ एट पॉइंट सेवन पी एम।
बच्चे कह रहे हैं सर छियालीस दो सौ आएगा, गलत निकाल के बताया, किसने निकाला? फिर से माइनस करो, माइनस करके बताओ क्या आएगा? छियालीस दो सौ। नहीं, पीछे वाले तो कुछ बोल ही नहीं रहे, कुछ आता ही नहीं उनको। चलिए एक और सवाल देखें। सर आपने हायर क्यों, क्यों देखा? हायर ऑब्वियस सी बात है, हम एक्सपेक्टेड रेंट ए ट्रिपल आर में हमेशा हायर ही लेते हैं, तो हायर ले लिया। पीसीपी 24 महीने क्यों लिया? देखो सवाल के अंदर मैंने डेट भी लिखा है भाई, यहाँ से यहाँ तक घर नहीं बना, यानी सिंपल सी बात है ना, पीसीपी का निकालते कैसे हैं, जिस साल घर बना है ना उस साल को छोड़ दीजिए, उससे पहले 31 मार्च जो आ रहा है वो और जहां पे लोन लिया है वहां तक का पीसीपी होता है।